तो हेलो नमस्कार अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल anwar rangrez में। प्लीज़ लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब भी करें और इस वीडियो को शेयर भी करें अपने लोगों तक। तो घर के अंदर क्या चल रहा है, Bigg Boss OTT season 2 के अंदर लाइव फिट के अंदर दिखाया गया किचन में मच गया घमासान और लड़ाई का कारण बनी है आशिका और पूजा भट्ट के बीच के अंदर कुछ मुद्दों को लेके, जहां पे पूजा भट्ट के पास जब से कप्तानी थी, कप्तानी जाने के बाद भी और अभी तक डेढ़ महीने तकरीबन हो गए हैं, एक लीडरशिप क्वालिटी है पूजा भट्ट के अंदर जो लोगों को अपने हिसाब से काम ना करने के बाद उनको काम की गलतियां गिनाने में बखूबी अपना रोल अदा करती है। पूजा भट्ट लगातार आरोप लगा रही है कि जो किचन के अंदर जो बर्तन है उनको सही से साफ नहीं करती है आशिका, ऐसे ही छोड़ देती है और यही चीज़ कहीं ना कहीं अब बैकफायर कर रही है फेम ग्रुप के, जिसके अंदर मनीषा रानी हो या फिर Elvish Yadav हो या अभिषेक हो। अभिषेक और Elvish Yadav तो लगातार आशिका की गलतियों को समझ रही हैं और पूजा भट्ट से बात करें, लेकिन एक घर का और एक फैम ग्रुप का एक सदस्य है जो कहीं ना कहीं आशिका का साथ देते हुए कह रहा है कि आपको जैसे रहना है रहो, बर्तन धोने हैं धो, नहीं धोने ऐसे पड़े रहने दो, सड़ने दो, लेकिन अपनी तरीके से रहो। और वो है मनीषा रानी। मनीषा रानी और पूजा भट्ट के बीच के अंदर भी काफ़ी कुछ अब सही नहीं चल रहा है। लगातार तान जो था ना, एक ऑडिशन हुआ था जहाँ पे विलन का किरदार अपनाने से जब से मना किया मनीषा रानी ने, जब से खटकने लगी है मनीषा रानी, और पूजा भट्ट ने ले लिया है उन्हीं के दोस्त आशिका को भी अपने पंजू में और कहा कि भैया धोने पड़ेंगे बर्तन। और मनीषा कह रही है आशिका तुम्हें जैसे रहना वैसे रहो, नहीं धोने। वहां पे पूजा भट्ट बर्तनों को उठा उठा के बता रही है, देखो यहाँ तेल लगा हुआ है, देखो यहाँ पे ये का, ये मतलब ये क्या खाए, चावल घसे पड़े यहाँ पे लटके पड़े हैं, ये देखिए, देखो ये चाय पत्ती देखो कैसे बिल्कुल साफ नहीं है। हर एक चीज़ छोटी मोटी सब चीज़ें दिखा के बताई जा रही है कि अपना काम सही से करे। तो यहाँ पे एक दूसरे के सामने आ चुकी है आशिका और पूजा भट्ट। तो आपकी क्या राय है, किचन के अंदर जो मच रहा है घमासान, क्या उस पर अच्छे से सफाई पे थोड़ा फोकस करना चाहिए आशिका को, या फिर पूजा भट्ट क्या अपने आप टारगेट सेट कर चुकी है? जो सॉफ्ट टारगेट जो लगातार हमने देखा है वो पुनीत कुमार सुपरस्टार हो, आलिया हो, या फिर आलिया के बाद बाकी लोग भी निकले हैं जो पूजा जी से फाइट कर करके निकले हैं। जो पूजा जी से भिड़ा वो घर से बहुत जल्दी निकला। तो यहाँ पे है तो आकांक्षा पुरी भी हो या पलक हो या अब मनीषा रानी और आशिका हो, तो क्या एक टारगेट सेट होता है, उस टारगेट के बाद उस पर अटैक होता है, उसके बाद फिर एक लंबा चौड़ा भाषण होता है और फिर आता है वीकेंड का वार, फिर कहा जाता है आइए जी आपका सफ़र यहीं समाप्त होता है। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि जो किचन की फ़ाइट है इसमें आपको कौन सही लग रहा है और किसकी बातों में है दम। आपने पूरा वीडियो देखा, आपका तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं नई अपडेट के साथ, जब तक ले बाय, अल्लाह हाफिज़। कमेंट जरूर करें, बताएं आपकी इस पे क्या राय, क्या पूजा भट्ट से लड़ना और उनका जो ऑडिशन रिजेक्ट करना और आपकी उनकी मूवी पे काम ना करना मनीषा पे क्या वीकेंड के वार पे भारी पड़ेगा?